इंडियन रेड ट्रॉज सोसाइटी बस्तर द्वारा सवेक्षिक रक्तदान शिविर में महापर्ण सफीरा साहू और कलेक्टर संदन कुमार ने रक्तदान किया कलेक्टर कुमार ने कहा कि रक्तदान महादान है सबी को रक्तदान करना चाहिए उन्होंने कहा कि जिले में डेंगू मलीरिया के मरीजों के साथ साथ अन्य बिमारियों के मरीजों को खून की अवशक्ता हो सकती है उन मरीजों को खून की कमी ना हो इसके लिए प्रशाशन ने रेड क्रोस के माध्यम से शामा प्रसाद मुखरजी टाउन हॉल में एक दिर्सी सवेक चिक रक्तदान शिविर का आयोजन किया हम अरे कस्तर से इस पे राई कर रहे हैं और साफ सफाई को चाहे मच्छर के लारवा जहां पे सोर्स आइटिंटिकेशन देए और सुर्स एडेक्शन की काम पेचनी रहे है लेकिन जो अफेक्टेट हो जा रहे हैं उनको कहीं सारे ऐसे मरीजे जिने प्रेंटिक्स की अश्कता पर रहा है तो उनको यह समर्थन देने के लिए और यह ग्यानिक बल देने के लिए और अपने इस रड़ाई में अकेले नहीं उनकी जिला प्रसाशन हो चाहे हुआ हुआ हम लोग समें मिल के इस बहीम में जुडे हुए हैं और उसके तारतम में आज आज यह ब्लड कि लोग मिलकरी से लड़ रहे और यहां पर आप लोगों के मार्जिम से में यवी अभीन करना चाहूंगा और शहर की लोगों से और चिले की लोग से किर्पया यहां पर आए और रख्दान में अपना सहयोग करें रख्दाने की महादान है इसे आप लेवल रख्दान नहीं क देंगों हमारी थैटिंगी और फ्लेट लेट के बारे में आप चाहने हैं कि बहुत ज्यादा आशक्ता है और ऐसे में पहुच ऐसे रेयर ब्लड में नहीं मिलपा है तो आज रेट्वास के दुवारा यहां पर फ्लेट लेटिंग कारिकरम रखा गया है इसमें मैंने भी अप देंगों का जो प्रतोक चल रहा है उसके बारे में नहीं मिलपा है और फ्लेट लेटिंगों का जो प्रतोक चल रहा है जिला प्रशाषन तो अपना कारिक करी रही है पूरा प्रयास रहता है उसके साथ साथ हुमारे देगन प्रशाषन हमारे महापौर हम सभी पारशद इसके लिए पूरे प्रयास रहता है हम लोगों ने हमारे महापौर ने भी रखना गान गया हम लोगों ने पारशद भाई संवादाता विजय पचोरी की रिपोर्ट कर दो